हम लोग सिविल इंजीनियरिंग फील्ड में रेनफोर्समेंट जब बाइंडिंग करता है, इट डजेंट मैटर कहाँ पे कर रहे हैं हम लोग, स्लैब पे कर रहे हैं, बीम पे कर रहे हैं, कॉलम पे कर रहे हैं, लेकिन लैप लेंथ एक बड़ी इम्पोर्टेंट टर्म है। इसको we must not avoid this, हमें इसको बखूबी देना चाहिए, ठीक है, प्रॉपर तरीके से अकॉर्डिंग टू ड्राइंग, ठीक है। लैप लेंथ क्यों देते हैं, लैप लैप लेंथ हम लोग सरिया में क्यों प्रोवाइड करते हैं? लैप लेंथ हमें इसलिए देना पड़ता है ताकि उसका बॉन्ड स्ट्रेंथ कंक्रीट के साथ जो पकड़ है, ठीक है, वो मजबूती से बना रहे, उसका स्लिपेज ना हो और वो कंक्रीट में अच्छे तरीके से एम्बेड हो सके, ठीक है। तो पहला जो मकसद हमें बनता है लैप लेंथ देने का, सबसे पहले क्या होता है, to introduce bond strength, okay. Number two, to embed in concrete, ठीक है, to embed in concrete. Number three जो होता है वो क्या होता है, एक सरिया से दूसरी सरिया में टेंशन या फिर compression ट्रांसफ़र करने के लिए हम लोग लैप लेंथ देते हैं। सो लैप लेंथ देने का तीन मकसद बन गया। एक तो हो गया कंक्रीट में अच्छे तरीके से एम्बेड होने के लिए, दूसरा हो गया कंक्रीट में बॉन्ड स्ट्रेंथ इंट्रोड्यूस करने के लिए, तीसरा हो गया एक रॉड से, एक रेनफोर्समेंट बार से, एक सरिया से दूसरे सरिया में बॉन्ड स्ट्रेंथ पहुंचाने के लिए, सॉरी टेंशन या फिर compression पहुंचाने के लिए हम लोग लैप लेंथ देते हैं। लैप लेंथ जब हम बार में देते हैं तो टेंशन हो या फिर compression हो, एकदम से डायरेक्टली ट्रांसफ़र नहीं होता एक रॉड से दूसरी रॉड पे, एक रेनफोर्समेंट एक सरिया से दूसरे सरिया पे डायरेक्टली नहीं जाता। सबसे पहले जो compression या फिर टेंशन है, बॉन्ड स्ट्रेंथ बॉन्ड स्ट्रेंथ के मदद से सबसे पहले क्या होता है, कंक्रीट में जाता है। मतलब एक सरिया से कंक्रीट में गया सबसे पहले, उसके बाद कंक्रीट से दूसरे सरिया में चला गया, ऐसे स्ट्रेस ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना होना चाहिए, हम लोग जो लैब लेंथ देंगे उसका जो वैल्यू होगा, वैल्यू के सिवा तो हम लोग नहीं चल सकते इंजीनियरिंग फील्ड में, हम लोगों को कैलकुलेट करना है कितना मिलीमीटर देना है, ठीक है, किसके आधार पे करेंगे, उसके लिए क्या फॉर्मूला है। तो सबसे पहले देख लेते हैं टेंशन मेंबर के लिए, ओके, जहाँ पे जिसको बोला जाता है लैप लेंथ इन टेंशन।
यहाँ पे दोनों चीज़ है, lap length in indirect tension and lap length in direct tension. Direct tension and indirect tension क्या होता है मैं एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, लेकिन फिलहाल इस वीडियो में जान लेते हैं कि lap length for direct tension member. Direct tension member का जो लैप लेंथ है वो हमेशा twice, two times development length होना चाहिए। ओके, इससे कम बिल्कुल भी नहीं, two times development length. Development length क्या होता है, स्ट्रक्चरल कंसल्टेंट साफ साफ मेंशन कर देता है ड्राइंग में, ब्लूप्रिंट में मेंशन किया रहता है। डेवलपमेंट लेंथ हम लोग स्टैंडर्ड मान के चलता है फिफ्टी डी तक, टू टाइम्स फिफ्टी डी यानी कि हंड्रेड डी का हो गया डायरेक्ट टेंशन का lap length. Okay, so direct tension का जो लैप लेंथ होगा ट्वाइस डेवलपमेंट लेंथ होगा, development length according to drawing. उसका जो लीस्ट वैल्यू है, okay, lap length for indirect, lap length for direct tension, उसका जो इनडायरेक्ट उसका जो लीस्ट वैल्यू है होगा not less than thirty D. Okay, not less than, not less than thirty D. Okay, तो ये हो गया डायरेक्ट टेंशन का lap length. Now compression member का जो लैप लेंथ होगा वो होगा फिफ्टी डी और L D, okay, and not less than twenty four D, not less than twenty four D, okay, not less than twenty four D. तो डायरेक्ट टेंशन का जो लैप लेंथ हो गया वो हो गया twice time, twice the development length और टू टाइम्स द एल डी और fifty D, whatever whichever mentioned in the drawing और blueprint. And for compression member the lap length should be, should not be less than twenty four D और फिफ्टी डी। ओके।